दोस्तों टेक्नो इच्वाकू चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों एक नए फ्रेस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज बात करने वाले हैं एक बजट सेग्मेंट में जो फोन है मोट्रोला का मोटो जी 31 का ये मैं एक साल से इसक को और इस चनल पर नए हैं अभी वीडियो देखना शुरू कर चुके हैं तो और बहुत सारी तमाम एंबॉक्सिंग रिव्यूज सब का वीडियो है चलिए बात करते हैं इस पार्टिकूलर फोन का जो कि यह एक साल पहले पोट्रोला ने इसको लॉंज किया था उस समय इसका प्राइस और शिख्टी पोर वाले का लवक तेरह हजार रुपय था बार निनान वे उसी समय मैं इसको पर्फॉर्मेंस कैसी है और चीजे अच्छी है कौन सी चीजे बूरी है अभी आपको यह आपके पास अगर फ्लिप काड एक्सिस बैंक क्रेडिट काड है तो आपको प 550 रुपय का कैस्ट मिल जागा दोस्तों इस मोटो जी थर्टीवन में लेनेवो का थिंग सील्ट प्रोटेक्शन दिया गया है जो की काफी मस्त चीजेस में है बस यह चीज जो है आपके फोन को काफी सेक्योर कर दें तो अगर दिजाइन की बात करते हैं तो फीछे टेक्ट बिजार कि रिंग में स्रांदार डिस्प्ले आपको कोई नहीं देने वाला है और दोस्तों अगर बात करते हैं आगे तो आगे टॉप-थै जोकी आपका कैमरा इस तरह से है फांचौल का है पीछे बात करें के बारे में तो यह तीन कैमरा का सेट अप है इसमें जो में ने क के अगर गण्धों का देख रहा है कि यह टैप सी पोर्ट दिया गया है और यह स्पीकर ग्रील है और यह माइक का दिया हुगया है अगर ऊपर के बात करें तो यह से अप डाउन है और इधर से यह पावर इंड की है और एक एक्स्ट्रा जो यह बटन देख रहे हैं तो यह गूगल असेस्टिव के लिए दिये गया है यहां से डाइरेक्ट आप करके गूगल असेस्टेंट अन हो जागा है तो अब बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज जो कि बहुत बुरी है तो इसकी लीस्ट थोड़ी लंबी है तो अगर आप ले रहे हैं तो समझ कर लें अगर आपके घर में बजूर्ण ब्यक्ति हैं माता-पिता है उनके लिए एक आप नहीं चाहते है उनको स्प्वीड मैटर सकते हैं उनको ज्याधा चैमरा नहीं मैटर किया हूँ आपको आइपोन 13 का विवो बी 23 का वन प्लस E24 मॉनीटर का भी आपको मिल जागा यहां तक कि आपको लेटेस्ट मैक मीनी M2 का भी आपको इस चैनल पर ही रिदियू देखने को मिल जागा उसके लिए आप डिस्क्रिप्सन जरूर चैक आट किजिए क्योंकि उसमें तमाम ऐसे वीडियोज है जो कि आपके सारे जनकारी को जरूर करने हैं तो आप जरूर उस चीज को चेक आट कीजिए और वीडियो को देखिए और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि इसके कुछ निगेटिव पॉइंट्स क्या क्या है वीडियो में बने रहें out of the box बात करें कि कौन सा Android वर्जन है तो इसमें 11 देखने को मिलेगा अभी तक अगर इसमें प्रोसेसर की बात करें तो इसमें हीडियो जीटी फाइब का प्रोसेसर देखने को मिलेगा पर्फॉर्मेंस बाइब यह अच्छा है कभी कभी अटक ता है जैसा कि मैं अभी बताया लेकिन जीटी फाइब जो है इस प्राइस सेग्मेंट में गेमिंग के लिए अच्छा माना जाता है जब गेमिंग की बात आती है तो बैटरी की बात आती है तो बैटरी 5000 की बात करते हैं तो इस फोन का सबसे कम जोडर कड़ी अगर कोई है तो इसका कैमरा ही है बिल्कुल बहियात ओव वेकार कैमरा दिया है और इसका वीडियो जो है वीडियो रिकॉर्डिंग ठीप यह पीछे नहीं है लेकिन यह इतना फीचर दिया है तो थोड़ा सा क्वालिटी ही बढ़ा देता इसके जो सेंसर्स है उतने अच्छे नहीं है जिसकी वाइसे यह कैमरा के लिए यह फोन मैं रिकमेंड नहीं करूंगा इसको एक साल से कर रहा हूं हैं वेगर तो नहीं हुआ है अभी तक और में इसको अराम से बच्चे वगर हैं यह वीडियो कॉलिंग या कुछ भी नॉर्मल टास्क के लिए आप कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब 10,000 में आपको क्या ही मिल जाएगा दोस्तों यह था मेरा एक साल का रिविव यह मोटो जी 31 के बारे में दोस्तों इसकर्षता अगर बात करें तो यह किसे लेना चाहिए तो अगर आप ऐसे यूजर हैं जुनको ज्यादा स्पीड से मतलब नहीं है कैमरा से मतलब नहीं है तो इसको आप खरीच सकते हैं लेकिन आज के डेट में मैं इसको रिकमेंट नह जागा बस यही था और अगर यह चैनल के वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना नहीं भूले एक हजार का टार्गेट है आप लोग से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करके टार्गेट को पूरा करने में जदत कर और दोस्तों के अपास शेर करें उनसे सब्सक्राइब करवाएं जितना भी एकाउंट है आपके फोन में लॉग इन उससे जरूर सब्सक्राइब कर दिजिए बाई जय हिंद जय भारत